कि पहाडों से एक आवाज आई थी, ये कहानी दादी ने सुनाई थी एक परी रहती थी बादलों में एक लड़का गिना जाता था पागलों में कहता था बादलों से कोई आने वाला है, जमीन पर उतर कर मेरी सांसों में समाने वाला है उसे बिना देखे इजहार करता हूँ, कहता था मैं उसे खुछ से भी जादा प्यार करता हूँ इतना सब सुनकर परी ने जमीन पर आने की खानी मा ने रोका, बाबा ने समझाया पर किसी की एक नवानी रात का वक्त चारों तरफ अंधेरा था, रोशनी के नाम पर बस चांद का बसेरा अब चांद से याद आया है कि चांद की रोशनी भी तो फीकी पड़ जाएगी जब वो उतर कर मेरी छट पर आएगी तो कहानी ने नया मोड लिया, परी ने प्यार की खाते, खाबों से विष्टा तोड लिया कहीं मैं सपना तो नहीं देख रहा है, मेरे सामने कौन खड़ा है खुछ बोलता क्यों नहीं, इस तरह चुप्पी सादे क्यों मोन खड़ा है फिर उसने कहा कि मा बाबा घर बार सब छोड़ दिया मैंने, बहुत खाब सजाए थे काफी उंचा उड़ना था, सब तो